Hello friends, welcome back to my channel legal help in Hindi. Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कलकत्ता हाई कोर्ट के एक Latest Judgment के बारे में, जो कि बहुत ही ज़्यादा अहम है क्योंकि ये बात करता है Pension के बारे में। हाई कोर्ट के सामने एक ऐसा ही मामला आया जिसमें उन्हें इस बात पर फैसला करना था कि जो स्वतंत्रता सेनानी होते हैं उनकी तलाकशुदा बेटियां या फिर विधवा बेटियां जिनकी कोई इनकम का सोर्स नहीं होता, क्या वो उनकी Pension की हकदार होंगी, और अगर उनको Pension देने से बहिष्कार किया जाता है तो क्या ये संविधान के आर्टिकल 14 का उल्लंघन होगा या फिर नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो, और वीडियो अच्छा लगे तो आप इसे लाइक और शेयर भी जरूर करिएगा। जजमेंट के पीडीएफ कॉपी का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, वहां से आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। कलकत्ता हाई कोर्ट के सामने एक ऐसा ही मामला आया जिसमें एक तलाकशुदा बेटी ने अपील दायर की थी। याचिकाकर्ता मृतक स्वतंत्रता सेनानी की बेटी है और 4 दिसंबर 2012 को अपने पिता की मृत्यु तक वो Pension योजना के तहत Pension प्राप्त कर रही थी। 19 मार्च 1999 को याचिकाकर्ता ने तलाक की एक डिग्री प्राप्त की थी और तब से अपने बेटे के साथ अपने पैतृक घर में रह रही थी। तलाकशुदा महिला होने के नाते वो अपने पिता पर पूरी तरह से निर्भर थी क्योंकि उसने अपने पति से भरण पोषण का अधिकार छोड़ दिया था। याचिकाकर्ता का मामला ये था कि पिता के निधन के बाद उसकी विधवा मां ने Pension के अनुदान के लिए आवेदन किया था, लेकिन ये मामला बहुत समय तक पेंडिंग रखा गया था और 2019 में मां की भी मृत्यु हो गई। याचिकाकर्ता ने कहा कि रूल 5.2.5 जहां पर विधवा बेटी या फिर तलाकशुदा बेटियों को पात्रता से बाहर कर दिया गया है, हालांकि अविवाहित बेटी को शामिल किया गया है। याचिकाकर्ता के अनुसार ऐसा विवेक बिना किसी उचित आधार के किया गया है और संविधान के आर्टिकल 39 के साथ साथ आर्टिकल 14 का भी उल्लंघन करता है। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के अनुसार ये कहा गया था कि विधवा और तलाकशुदा बेटी खुद भरण पोषण करने में सक्षम है, उन्हें अलग-अलग कानूनों के तहत लाभ प्रदान किए जाते हैं जो कि अविवाहिता बेटी को नहीं दिए जाते। इस तरह से विधवा और तलाकशुदा बेटियां और अविवाहिता बेटियों के बीच वर्गीकरण करना उचित होता है। कोर्ट ने इस मामले में टिप्पणी करी और कहा कि भले ही हम इस मामले में और इस अधिनियम को ध्यान में रखें, बेटी तलाकशुदा हो या फिर अविवाहिता। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम धारा 8 और 9 को देखें तो हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम 1956 की अनुसूची के वर्ग 1 के साथ संयोजन में पढ़ते हैं तो ये स्पष्ट होगा कि वर्ग 1 के वारिसों में न केवल विधवा बल्कि मृतक की बेटी भी शामिल की गई है। इसलिए अविवाहिता और तलाकशुदा बेटियों के बीच भेद करना या फिर कोई रेखा नहीं खींची जा सकती। कोर्ट ने कहा कि विधवा या तलाकशुदा बेटियों का पूरी तरह से बहिष्कार, यहाँ तक कि उन लोगों के लिए भी जिनके पास भरण पोषण के लिए कोई व्यक्तिगत आय नहीं है, संविधान के आर्टिकल 14 का उल्लंघन है। इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए कोर्ट ने इन सभी दिशा निर्देशों को, जो कि खंड 5.2.5 में अल्ट्रा वायस घोषित किए गए हैं, और इसके साथ कहा कि पार्ट 5.2.3 में विधवा तलाकशुदा बेटियों को भी शामिल किया जाएगा।
जो सैनिकों के सम्मान के योजना के पात्र होंगे। तो इस तरह से कलकत्ता हाई कोर्ट का ये एक लैंडमार्क जजमेंट है, जिसमें उन्होंने ये कहा कि बेटियां चाहे विवाहित हों या फिर अविवाहित या फिर विधवा हों, अगर वो पूरी तरह से अपने माँ बाप पर आश्रित हैं या फिर उनके पास किसी तरह से आय का कोई सोर्स नहीं है, तो वो अपने पिता की पेंशन पाने की हकदार होंगे।